नमस्कार दोस्तो मैं अंकित वर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल अंकित वर्मा और अच्पी नॉटकेशन में तो दोस्तो जैसा कि आप थमनेल पर देखी चुके हैं कि हिमाचल परदेश में जो है कल बैठक में जो है जो बड़े फैसले होने बाल आप स्वागत बेएपस्टों चा हूं तो वीडियो पर एंट तक मने रही है अगर आपने भी तक वीडियो को लाइक ने किया तो वीडियो को लाइक करना बिलकुल भी न भूलें जिन्हों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबाला है ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके तो चलिए दोस्तों वीडियो को जो शुरू करते हैं तो देख सकते हैं हिमाचल में एक मई तक शेक्षन संस्थान बंद रखने पर कल होगा फैस लिया जाएगा आगे बताया है कि हिमाचल परदेश में एक मई तक शेक्षन संस्थानों को बंद रखने का फैसला संबार को होगा करोना संक्रमन के मामले बढ़ने पर परदेश के स्कूल कोलिजों की जूटियां बढ़ाने की त्यारी शूरू हो गई है परदेश में अभ 14 मई तक टालने का फैसला लिया है एक मई को परीक्षाओं को लेकर स्मिक्षक की जानी है ऐसे मैं संबावित है कि एक मई को ही करोना संक्रमन की स्थीति को देखने के बाद स्कूल कॉल्लिजों को बंद रखने या खोलने को लेकर आगामी फैसला होगा परदेश में स्कू को सरकार ने एक मा तक दोराने का फैसला लिया है शिक्षकों को इस बाबत वर्साइप के माध्यम से वीडियो और वर्कशीट निदेशले रो जाना भेज रहा है जिसे बच्चों को शिक्षक नियमित आधार पर भेज रहे हैं नौमी से जमा दो कक्षा के विद्यार्थियों का 19 अपरेल को बेसलाइन टेस्ट भी लिया जाना पस्तावित है समगर शिक्षा अभ्यान राज्य प्रियोजना निदेशले या टेस्ट ओनलाइन लेगा इसमें नौमी दसमी और जमा दो कक्षा में अभी दाखला लेने वाले विद्यार्थियों का ग्यान जाचा जाएग तो इस परकार देख सकते हैं कल की बैठक में वो स्कूल कॉलिज कब तक बंद रखे जाएंगे और एक्जाम पर एक मई के बाद समिच्छा होगी कि कब बोल्ड के कॉलिज के एक्जाम करवाए जाएंगे तो दोस्तों ये थी अभी की आज की ताजा ख़बर ब्रेकिंग न